स्वागत है आप सभी का Gtv India News पर। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव को लेकर हम आपको प्रदेश की चौदह विधानसभा क्षेत्रों के पिछले तीन चुनावी नतीजों के बारे में बता चुके हैं। अब हम आपको प्रदेश की नंबर पंद्रह विधानसभा क्षेत्र Khataulli vidhansbha क्षेत्र के बारे में बताएंगे। यहाँ पर वर्तमान समय में भारतीय जनता पार्टी के विक्रम सिंह सैनी विधायक हैं। आपको बता दें कि 2007 में इस सीट से बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर Yograj Singh विधायक बने थे, जिन्हें अड़तीस हजार दो सौ पांच वोट मिले थे। दूसरे नंबर पर राष्ट्रीय लोकदल के राजपाल सिंह बालियान रहे थे, जिन्हें बाईस हजार एक सौ चौरासी वोट मिले थे। वहीं तीसरे नंबर पर समाजवादी पार्टी के प्रमोद त्यागी रहे थे, जिन्हें बीस हजार एक सौ सत्तर वोट मिले थे। प्रमोद त्यागी वर्तमान समय में समाजवादी पार्टी मुजफ्फरनगर के जिला अध्यक्ष हैं। इसके अलावा चौथे नंबर पर यहां पर इंडिपेंडेंट जो प्रत्याशी थे साबिर अली वो रहे थे, बारह हजार तीन सौ पिचानवे वोट उन्हें मिले थे। और भारतीय जनता पार्टी के सुधीर कुमार बालियान यहां पर पांचवें स्थान पर रहे थे, जिन्हें मात्र दस हजार तीन सौ इक्यावन वोट मिले थे। हालांकि जो दो हज़ार सात में बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर Yograj Singh विधायक बने थे, प्रदेश सरकार में मंत्री भी रहे हैं, वो मौजूदा समय में राष्ट्रीय लोकदल में हैं और इस सीट पर उन्होंने सोलह हजार इक्कीस वोटों से जीत दर्ज की थी दो हज़ार सात में। बात करें दो हज़ार बारह की, दो हज़ार बारह में इस सीट पर राष्ट्रीय लोकदल ने कब्जा किया था और राष्ट्रीय लोकदल के टिकट पर Kartar Singh Bhadana लखनऊ विधानसभा पहुंचे थे, जिन्हें छियालीस हजार सात सौ बाईस वोट मिले थे। इसके अलावा दूसरे नंबर पर बहुजन समाज पार्टी के ताराचंद शास्त्री रहे थे, जिन्हें चालीस हजार आठ सौ सैंतालीस वोट मिले थे। समाजवादी पार्टी के श्यामलाल बच्ची सैनी, उन्हें उनतालीस हजार तीन सौ अट्ठावन वोट मिले थे और भारतीय जनता पार्टी इस बार भी चौथे स्थान पर रही थी, उन्हें मात्र उन्नीस हजार उनतीस वोट मिले थे। इस सीट पर पांच हजार आठ सौ पिछहत्तर वोट से आरएलडी के Kartar Singh Bhadana ने भारत बहुजन समाज पार्टी के ताराचंद शास्त्री से जीत दर्ज की थी। तो इस सीट पर बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय लोकदल का अच्छा प्रभाव माना जाता है। दो हज़ार सत्रह में भारतीय जनता पार्टी की लहर में इस सीट से विक्रम सिंह सैनी भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े, चौरानवे हजार सात सौ इकहत्तर वोट उन्होंने हासिल किए। और दूसरे नंबर पर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार चंदन सिंह चौहान रहे, जो पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय बाबू नारायण सिंह के पौत्र हैं और उनके पिता संजय सिंह चौहान भी बिजनौर लोकसभा क्षेत्र से सांसद रहे हैं। उन्हें तिरसठ हजार तीन सौ सत्तानवे वोट मिले। और तीसरे स्थान पर सिवान सिंह सैनी, जो बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार थे और राज्यसभा सांसद, पूर्व राज्यसभा सांसद Rajpal Singh Saini के पुत्र हैं, जिन्हें मात्र सैंतीस हजार तीन सौ अस्सी वोट मिले थे। और राष्ट्रीय लोकदल के शाहनवाज राणा को मात्र बारह हजार आठ सौ छियालीस वोट मिले थे। अब इस सीट पर पूरी तरह से जो है पूरी समीकरण बदल चुके हैं। लाल बच्ची सैनी और सिवान सैनी दोनों यहां से टिकट के दावेदार हैं, क्योंकि सिवान सिंह सैनी अपने पिता के साथ, राजपाल सिंह सैनी उनके पिता हैं, उनके साथ बीते दिनों ही समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर चुके हैं। वो भी इस क्षेत्र से चुनावी मैदान में उतरने की के इच्छुक हैं और हो सकता है कि समाजवादी पार्टी उनके पुत्र सिवान सैनी या प्रत्याशी बना सकती है। बहुजन समाज पार्टी से माजी सिद्दीकी यहाँ तैयारी कर रहे हैं। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी भी यहाँ विक्रम सिंह सैनी को भी टिकट दे सकती है। इसके अलावा किसी और अन्य चेहरे पर भी विचार कर सकती है। हालांकि यह आने वाले समय में ही पता चलेगा। 2022 के लिए जब टिकट वितरण होंगे और भारतीय जनता पार्टी अपने उम्मीदवारों की सूची जारी करेगी तभी पता चलेगा कि Khataulli vidhansbha क्षेत्र पर क्या भारतीय जनता पार्टी अपने विधायक विक्रम सिंह सैनी पर विश्वास जताती है या किसी अन्य चेहरे को मैदान में उतारती है, यह तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। अगली विधानसभा क्षेत्र प्रदेश की नंबर 16 विधानसभा क्षेत्र मीरापुर विधानसभा क्षेत्र के बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। इसके लिए अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें।